तो स्टुडेंट्स आपने देखा कल कि अपने निम जो सफिक्ष है उस सफिक्ष से जीते सब बन सकते हैं उनका हमने अधिन किया खासकर कि सब्धों का जैदा अधिन नहीं है आधिन किया इसकी quality का कि निम जो है सफिक्ष लगिने से क्या उसका अर्थ बन जाता है जैसे अपने देखा था कि वह कंट्रोनीम का मतलब है कि एंटी ओटोनीम सब्द में खुदी सब्दी उसका एंटोनीम है है ना जिस तरह से आपने क्या देखा था फस्ट तो फस्ट कलर और फस्ट रनर फस्ट कलर होने से कपड़े की चिपकर आता है फस्ट है और फस्ट रनर जोगे से भाग जाता है तो इस प्रकार के एंटी ओटोनीम होता है उनको हम कंट्रोनीम की सिंग्या में तरके हैं परन्तु यदि आप नेट में देखोगे कंट्रोनीम तो आपको नहीं मिलेगा कोई भी साइट पर नहीं मिलेगा आपको बढ़ना पड़ेगा एंटी ओपोनेम और उसके अंदर जुरूट कंट्रोनीम आ जाएगा परन्तु स्वेम कंट्रोनीम बरोगे तो इस तरह से मैं बापस इनको नहीं दो रहने था था क्योंगी समय की लिमिटेशन है यह अपन ने सारे किये थे आज अपन जो करेंगे यह एपोनीम एंटोनीम यह से शुरू करेंगे परन्तु मैं यह मानता हूं कि बाकि जो निम से सपिक्षे जो सब्द बनते हैं वो तो एक अपना कलर पर डाल करते हैं सब्द को परन्तु एपोनीम सब्द एशा है जो अंग्री अंग्रेजी भासा में स्वेम सब्द जोड़ते हैं स्वेम सब्द जोड़ते हैं तो आज हो परन्तु में समझाना चाहूंगा कि आपने समझा है और जहां जाए एपनिम के सब्द के आएंगे तुरंत आज आप वीडिया निर्मान समद का टाइम का ध्यान करें कि आपनिम का मतलब यह है कि कोई सब्द बनना किसी नाउन से चाहिए वह नाउन वास्तिक हो या फैंची हो या इमेजनरी हो उनसे कोई सब्द बनता है नाउन बनता है उसको हम एपनिम करते हैं जिस प्रकार से आप एक्जांपल के तोर पर लोगए वाट कि अब सब रहन हैं वाट वाट क्या होती है आपने देखा है कि सहाबी दस का बल्ब ऑन्पात है पांच वाच़ वाट का बल्ब या कि यह जेश वाट जहां हो जिनोंने इंटर्शी का इंडड किया और पावर लिग है उनके नाम से उनको विकार देने के लिए हमने वाट कर दिया डबल ए डबल टी वो वाट तो वाट मानी इनर्जी की एक इमिनिट है तो आज हम वाट सब्द का इतनी सहस्ता चुप्योग करते हैं कि हम यह ध्यार नहीं देते कि वाट का उत्पति कैसे होई है यह जेम्स वाट से हुआ है कि इसी तरह से सेल्शियस डिग्री सेंटिग्रेथ फारेनाइट डिग्री सेंटिग्रेथ यह भी उन सर्जनों के नाम से हैं जिनों ने टेंप्रेशर को मापने के लिए थर्मामेटर का निर्मार्ड किया था कि ये तो बहुता आसानी से परसेल है प्रइंक आपने देखो पो औरे सुना एक ट्रम्ही द्रीवर्ण नकॷों की एक किताब वो उस पर एक ट्लश पर जो चित्र सपा रहता है किम्धिक्र das लिए तशmmट शिवा चित्रदेखते ही हम कह लेते हैं कि ऴृत ये लस्त का नाम आटे ही सोगी सोते ही हमारे ढाल में आता है की उस्ताब प्रक्रिka हर सब्द के पिछे कहानी छपी और यदि आपने कहानी याद कर ली वह सब्दों याद हो जाए तो रूमन नॉल्मन माईटोलोजी के अंसार, यह मान जाता है कि एक बार, टाइटन्स टाइटन्स वे लिए बहुत आगर बार सूपर हमन्स थे और ऑलंपियन गोड्ड उनके बीच में योद्धुआ। और ओलम्पियन गोड का जो मुख्य है वो जूज है और टाइटन का जो मुख्य था इसका नाम विक्ति का नाम था एकलस तो जब यह हार गया यह टाइटन हार गया है एकलस तो जूज ने इसको यह सजा दी कि तू पूरे जो हेवंस है उसको आपने कंदे पर लेकर खड़ा तो वो जो चीतर है अपने कंदे पर लेकर खड़ा रहता है वो सजा भोगता है उतको हम एटलस का चीतर है और नक्षे वालों नक्षे बनाने वालों ने वो चीतर अपने किताब पर साथ दिया और इसका यह बिल्कुर समाना अर्थी हो गया कि एटलस का मतलगा है नक्षों लगण जड़ी गदाओ, तो यह एपोनिम है, एटलस का, इसी तरह से आप देखो, बाइकाट किसी का बाइकाट करते हैं, बही श्थाल करते हैं, बाइकाट केसे आया है, आपने, यह एपोनिम मैं बाइकाट, बाइकाट नामका एक land agent था, ऐर्लेंड में, और उसने, महां के आस पास कि किसारों ने कहा कि साथ आब जो है अब लगान गठाइए हैं लगान खाव है तो उसने जो है लगान-ख करना करना को कशलING नहीं कि तौँमसे हमारा कोई लेड़ा करना नहीं तुम्हारे जमेन है उस पर हम को कोई साम Kenneth नहीं है तुमको जरूरृत जो गठना गठी और इस परकार की बविशा में जो गठना गठाने चाहते हैं उसको हम वाइकाट कर देते हैं आप सहलता से यूज कर लेते हो प्रणु यह एपॉनिम है इसे तरह से आप देखो पैनिक पैनिक माने भाइंग को ड्रॉल लगिया यह भी एपॉनिम कैसे हैं कि देखें माना जाता है कि पान पिये एंद पान पान एक शेफर्ड का गोड था शेफर्ड में चरवाए पुरहन टायम में तो चरवाओं से हमद्री होती थी यह धन था अपने इंडिया में रिशी मुनियों का धन गाये ही थी और कोई ज़्यादा नहीं थी जिसके जितनी ज का इनकी प्रक्ति हैं इनकी हो सकती है गोड शकल शकल जेसी हो सकते आपने गडंड दी stamp वेसे तो मेरा कहने का मतलब ही आप एपोनिम्स की ही लिस्ट बनाएंगे तो इस एपोनिम्स ने अंग्रेजी भासा को बहुत सम्रद्द किया है अब आप एक बात और सोचें जैसे डीजल है आप डीजल बरवाते हैं यह डीजल भी एपोनिम है रूडव डीजल ने डीजल को एकतर करके इंजन की एफिशेंशी बढ़ाई या मतलब एक इनर्जी पैदा करें उसके नाम से हमने उस लिक्विड का जो फ्यूल है इंजन है उसका हमने डीजल नाव रख दिया तो कहने का मतलब है कि लिस्ट बहुत लंगे है पर आप यह नामों से कामों से उनसे हमने कोई नावन बनाया तो उसको हम एफुनियम करें अब आपको मैं थोड़ा और बताओं शेंडविच आप बहुत आसने से कर लेते हैं सेंडविच कि सेंडविच क्या होता है कि साथ दो ब्रेड दो रोटी ली और उसके बीच में आपने सब्ज ड़िवी डाली और दबा करके और फिर उसके आपने एक बंडल सा बना करके साबना शरू कर दिया इसको आप सेंड्विच करते हैं तो किसी से ने किया होगा ना परतो यह जो किया था इस प्रकार का भोजन करने का पुरियाज किया था हूँ अब आपने सेव को पहां देज दिया कि मेरको तो इस तरह से लादो रोटी के ओपर रोटी डूज में सब्जी और मोजो खाते लूगा यह इसको भूद्या सेड़ीच तो आज भी आपके साथ में अब आप बहुत सहस्ता से सेड़ीच का दाम ले देते हो पर धन्य है कि अब आप देखें दो सब्सक्राइब में आपको बताऊंगा और एपोनिम को कि सोम नाम है सोम नाम सोम नाम जो है रोमन गोड माना जाता है निंद्रा का रोमन गोड माना जाता है निंद्रा का और उसके जो पुत्र है उसके जो पुत्र है उनका नाम है मोर्फिक वो भी सो सोते उनकी यह उनको थाकत है कि किसी भी इंसान में मनुष्य में वह प्रकट हो जाते हैं ड्रीम के रूप में सपने के रूप में तो इसलिए आपने कोई ड्रग ली है और आप सपनों में सोय हुए हैं तो इसका मतलब वह जो ड्रग जो आपको इस तरह का भाव पेड़ा कर करती है उसको हम मोर्फिन बनते हैं मोर्फिन सब्दा है मोर्फिक से तो मैं आप से कहूंगा कि आप एक बार आज आज इसको एपनिम सो करने और एपनिम सो करके लिस्ट बहुत बड़ी है लिस्ट को यह आप देखोगे तो बहसा को बहुत सम्रद दिखिया है और बहुत आ राइलो अब नेक्स है था एंटोनीम आठ्टो एंटो मेंज दूरॉड एंटी निम माने नाम संसे विरुधि नम अब आपके कोई नाम लिए है उसका विरुधि नाम क्या होका है है न, जैसे मालो के आपने नाम लिया, गिला, वेट, तो इसका एंट्रोनिम क्या होगा, ड्रै, गिला का, सुख, ड्रै, और इसे तरह से आपने लिया मालो, गे, गे मैंने खुश, तो उसका एंट्रोनिम हो जाएगा, डिप्रेस्ट, तो यह तो एक तरह से डाइरेक्ट जो हैं एंट्रोनिम बन जाते हैं, पर इसके अलावा जो एंट्रोनिम बनते हैं, वो प्रिफिक्ष लगाने से भी बन जाते हैं, और आपके हिसाब से, आपके फिल्ड में आपको यह सीखना चाहिए, कि कौन-कौन से वो प्रिफिक्ष हैं जिस्षे की एंटोनिम बन जाता है अब आप देखिये न कि एबल तो इसका एदि मुझे एंटोनिम बनाना तो क्या बनाँगा अने बल दूसरा मुझे बनाना इंपोर्टेंट तो मैं अनिंपोर्टेंट अब इसी तरह से मैं बता हुगा कि मैं लो मालो एक तरह से मिस मिस तो अब मिस मैं लगानाता हूं तो मिस मैं क्या करूँगा मैं कि मिस तरह से पिल इन बिलीटी और इन बिलीटी र इन बिलिटी दिश दि सिरिपक्षालो न न बिलीटी Оर इन थिMAN है बिलीटी भ्लिक्साल र विलू न तो दायों आपका इम पॉसिबल और इम पॉसिबल तो मैंने हिसाब से जो मैंने अभी तक आपके लिए तियार किया है उसमें पांच प्रिफिक्स हैं जिस्से की वो एंड की एंटोनिम का निर्मार हो सकता है वो कौन-कौन से दिस इन अन मिस नौन पांच होगे यह पांच है यह इनि डिस इन इम नौन मिस अन इससे आप पांच निर्मार एंटोनिम भी कर सकते हैं स्यनौनिम में तो समयनार था है वह हर तरह न चाहिए एंटोनिम में उसका एंटियर्द हर रना चाहिए तो उससे आपका यह एंटोनिम बन जाए का तो एपोनिम is very important एंटोनिम is important but it does not give us a different word डिपिरेंड वर्ड नहीं है उसे को परिपिक्षिया सफिक्स लगांकिरकर हम बना देते हैं तो फिर नेग्ट से जो निम का प्रिपिक्षिय वह हो वा होमो निम होमो होम बीन्स क्या हुआ था समान एक जिसा समान तो मैं आपसे पूछऊं कि मैं जैसे मालो मैंने बोला, मैं बोलता हूं कि फेर, और कोई sentence मैंने नहीं बोला, तो आप फेर का क्या अर्थ लगाएंगे, आप लगाएंगे कोई मेला, या फेर मनी अच्छा, फेर वर्क, अच्छा, पर जब तक संदर भी बता हूं, तब तक आप इसका अर्फिल, पंड तो हो सब्द हो ही है, दवनी हो ही है, फेर, और इसी तरह से मैं लिखूँ, लीड, तो लीड लिखा मैंने, तो हो सकता है कि ये सिशा हो, मेतल हो, या लीड मानी, लीडर्शिप करने की बात हो, लीड करना हो, अब इसी तरह से मैं लिखू, माल लिए, देर, और यहां मैंने स्पिलिंग चेंज कर दी तो मैं आपको यह बताना जाता हूं कि दो संभाव नहीं हो सकती है एक तो यह हो सकती है कि स्पेलिंग बिल्कुल सेम हो और अठ जो संदर्ब पर निर्बर करेगा दूसरी है कि स्पेलिंग डिफ्रेंट हो और अवाच्व फोनय मने बोली जो है वो समान्ट। इसलिए होमोनिम की दो ब्रांचेज हो सकती है होमोग्राफ और होमोफोन होमोग्राफ का मतलब है कि ग्राफ मने इस्पेलिंग शेम और होमोफोन का मतलब जो है धवनी शेम परन्तु उनका अर्थ जो है वह अलग अलग होगा अर्थ शेम नहीं होगा जैसे मैं आपसे बोलता हूं कि तू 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 अब यह क्या है होमोफोन है होमोग्राप नहीं है होमोफोन है बोली एक जिसी बोल पारा हूं परन्तु जिदी संदर्म लुएन है तब ही आपको इसका फर्क पता लगेगा अन्यता में जब तक संदर्म नहीं लुगा तो आपको एक जिसे लेगा तो मैं आज आपके सामने केवल होमोफोनिम एंटोनिम और होमोनिम इतना ही करना प्रिफिक्स का निम भी आपर कर लेते हैं तो निम्फ झ॑ अब निम इसम है प्रिफिक्स और प्येश यह कीओ तो निम्फ मनी क्या होता है ब्यूटिफुल्म मेधन कुंवारी संदर्व कर्णया कण्या अब इतना तो मैंने बोल दिया निम्फ का पर इसका यह दिखिक आप जूलूजी के स्टूडेंट है तो आप अर्थ अलग लेंगे हैं जूलूजी में नीम्फ होता है जो इंसेक्ट का डवलमेंट होता है इंसेट के जो चार स्टेजेज है उसको जो इसी अडल्ड तवस्ता में आने के लिए उसका पहला स्टेज होता है ठाहर नहुत रूपका पहला स्टेज रूपक का डिस्टिंग्शन नहीं होता है इंशेक्ट का जो अडल रूप होना चाहिए, वो पूरा नहीं यादा है, उसको भी हम निम्प कहते हैं, उसको भी हम निम्प कहते हैं, तो इसलिए जुलोजी का स्टुडेंट होगा, निम्प का मीनिंग वो लेगा, और ये दूसरा स्टुडेंट होगा, तो वो लेगा निम प्रमाने सुन्दर कुमारी कन्या और इदी रोमान माइथोलोजी से लोगे तो वो तो ये मानते हैं कि समुद्र हो नदिया हो जेले हो या पहाड़ हो इन में सुन्दर कन्याओं का वास होता है परकार से आपने इकों और नरसीस की स्थेविशी सुनी थी जंगलों में गूं रहे हैं कि तुम कहां तो उसका आवाज आती है तुम कहां वो कहेगा मैं यहां तो नार्सिस क्या कहेगा मैं यहां दो में वो की वही हावाज गुंते इसलिए उसको हम बोलते हैं इको यानि वह जो निफ है अभी भी पहाड़ों में गुं रहे हैं इसलिए मैं आज का वीडियो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं हो जाए और आपको थो ने एकतीन सब्धों दो में अच्की ले समजा दूं यह समल् LYा आप अच्कीता सर्फिलो और खाली अपने तकी जो मिलने वाले उसका भी बला चाना उनको भी बताना यह बता करके आप जो है इसको अच्छी तरसे शीक करके कल मेरे पास फिर आना पुने अपन वीडियो बनाईगे